नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 के लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, जहां एक तरफ हर पार्टी हर स्तर से अपनी कड़ी मेहनत करने में लगी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ मुंबई में इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक हुई। पहली बैठक राजधानी पटना में हुई, दूसरी बैठक बेंगलुरु में हुई और तीसरी बैठक मुंबई में की गई। वहीं आपको बताते चले कि मुंबई बैठक के बाद अब बीजेपी के तरफ से ये सवाल किया जा रहा है। बीजेपी के मंत्रियों का कहना है कि जहां एक तरफ इंडिया गठबंधन के लोगों का कहना है कि सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए, इस पर SHANWAZHUSSAIN का कहना है कि क्या इंडिया गठबंधन की ये सोच है कि आने वाले दिनों में सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए। आपको बताते चलें कि बीजेपी के नेता SHANWAZHUSSAIN ने इंडिया गठबंधन के घटक दलों से सवाल किया है कि क्या वे भी मानते हैं कि सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए। SHANWAZHUSSAIN ने उस टिप्पणी तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन के सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए वाली टिप्पणी पर आई है। आपको बताते चले कि सनातन धर्म को लेकर विवादित बयान देने कर बड़ा बवाल खड़ा कर दिया है। धर्म के खात्मे के लिए आयोजित एक कॉन्फ्रेंस में बोलते हुए उदयनिधि ने कहा है कि सनातन धर्म मलेरिया और डेंगू की तरह है, इसीलिए इसका खात्मा किया जाना चाहिए। न केवल सनातन धर्म का विरोध किया जाना चाहिए बल्कि इसे खत्म कर देना चाहिए। वहीं आपको बताते चले कि इनके बयान पर आपत्ति जताते हुए बीजेपी के नेता SHANWAZHUSSAIN ने कहा कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के इंडिया गठबंधन को एक मजबूत स्तंभ है, उनके बेटे ऐसी टिप्पणी कर रहे हैं, ऐसे में कांग्रेस और इंडिया में शामिल अन्य दलों को अपनी बात रखनी चाहिए। उन्हें यह स्पष्ट रुख अपनाकर साफ कर देना चाहिए कि क्या वे भी उदयनिधि के बयान का समर्थन करते हैं। उन्होंने उदयनिधि के बयान को दुर्भाग्यपूर्ण करार देते हुए कहा कि इसकी निंदा करनी चाहिए। आपको बताते चलें कि उदयनिधि ने सनातन को खत्म करने की बात करते हुए कहा था कि सनातन नाम क्या है, ये नाम संस्कृत से आया है। उन्होंने सनातन धर्म को लेकर बयान दिया जिसे अब बदला नहीं जा सकता, कोई भी सवाल नहीं उठा सकता। सनातनम क्या यही अर्थ है, इसीलिए सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए। अब उनके इस बयान पर भाजपा की ओर से SHANWAZHUSSAIN ने मोर्चा खोला है। उन्होंने इस पर सीधे इंडिया के सभी घटक दलों से सवाल किया है। जहां एक तरफ सनातन धर्म के बयान को लेकर राजनीति छिड़ गई है, जहां एक तरफ विपक्ष यानी कि बीजेपी इंडिया से सवाल कर रही है, उनसे पूछ रही है कि जो उनके मंत्री के बेटे का बयान है, उस बयान पर क्या इंडिया गठबंधन के जितने भी घटक दल के जो नेता शामिल हैं वो इसकी बयान को लेकर समर्थन करते हैं, और अगर वो समर्थन नहीं करते हैं तो इस पर कोई कुछ क्यों नहीं बोल रहा है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.